दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी काफ़ी यूजुअल सी वीडियो है और आज इस वीडियो में मैं आपसे कुछ जनरल परसेप्शन शेयर करूंगा कि आज की जो करंट मार्केट सिचुएशन रही या ये जो सिचुएशन बाज़ार में आज देखने को मिली, इससे हमने सीखा क्या। आज की वीडियो में कोई थ्योरेटिकल सिनेरियो नहीं होने वाला, कोई प्रैक्टिकल सिनेरियो नहीं होने वाला, जस्ट मैं आपसे कुछ ऐसी बातें या ऐसे पॉइंट शेयर करने की कोशिश करूंगा जो आप आगे नोटिस डाउन कर सकते हैं या इन्हें बेसिकली ध्यान रखकर चल सकते हैं, जिससे यहाँ पर आगामी इस प्रकार की जब भी सिचुएशन होगी या ये जो सिचुएशन है हर पाँच साल में आएगी, तो जब भी ये सिचुएशन आए आप यहाँ पर लगातार पैसा बना सकते हैं। सबसे पहला पॉइंट आपने ध्यान में रखना है कि जिस प्रकार या जिस साइड बाजार का झुकाव होगा, आमतौर पर बाजार उस साइड नहीं जाएगा। यहाँ पर अब आपने ये सुना होगा कि इलेक्शंस में अगर बीजेपी जीतती है तो बहुत बड़ा बवाल हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। बट यहाँ पर जब मैंने इससे पहले इलेक्शंस वाली वीडियो बनाई थी, मैंने तीन परसेप्शन शेयर किए थे। अगर बीजेपी गवर्नमेंट आती है और जिस तरीके से जिन जिन स्टॉक्स ने, जो बीजेपी स्पॉटेड स्टॉक्स थे, फॉर एग्जांपल डिफेंस स्टॉक हुए, पीएसयू स्टॉक्स हुए, और यहाँ पर एथेनॉल से रिलेटेड थीम्स हुई, यहाँ पर ईवी से रिलेटेड सिनेरियोज हुए, वो ऑलरेडी बहुत हैवी मार्केट वैल्यूएशंस एंजॉय कर पा रहे थे। तो मैंने अपने पर्सपेक्टिव शेयर किए थे कि अगर आ, जो है मेजॉरिटी से भी सरकार, बढ़िया दावेदारी वाली सरकार भी आ जाती है, तब भी ये सेक्टर्स बहुत तेज़ी से ग्रो करेंगे, ये चीज़ें पॉसिबल नहीं है। तब भी यहाँ पर बहुत छोटा सा जो है अप डाउन आ सकता है, ये पॉसिबिलिटीज़ है। अगर बीजेपी लूज करती है तो ये सेक्टर्स गिरेंगे बहुत तेज़ी से, ये परसेप्शन बड़ा क्लियर था। लेकिन बाजार में हर एक निवेशक ये सोच करके चल रहा था कि यहाँ पर ऐसे स्टॉक्स जो लगातार चलते आ रहे हैं, चलते आ रहे हैं, उन्हीं स्टॉक्स को उठाएंगे, या फिर कुछ ऐसे भी निवेशक रहे जिन्होंने जस्ट इलेक्शन के सिनेरियो को देख करके खरीदारी की और यहाँ पर लगातार उन्हीं स्टॉक्स में अब गिरावट आई और क्लियरली अभी तक नहीं हो पाया, लेकिन क्लियर हो जाएगा। अभी मैंने चेक नहीं किया या क्लियर हो गया है या दो चार घंटे बाद हो जाएगा। बीजेपी विन की है, लेकिन यहाँ पर स्टॉक्स में गिरावट आई। सो बेसिकली ये फंडा क्लियर होता है। इसमें एक सीखने वाला पॉइंट ये है, या बेसिकली इस पॉइंट से मल्टीपल टाइम मैंने ये सीखा है इस तरीके के सिनेरियो से, कभी भी कितनी भी बेहतरीन चीज़ क्यों ना हो, उसको हायर वैल्यूएशंस पर जा कर के नहीं खरीदना चाहिए। दस रुपए की चीज़ को बेसिकली आठ रुपए में आप खरीदोगे और बारह रुपए में बेचोगे, तब आपका पचास प्रतिशत पैसा बनने के पूरे पूरे चांसेस हैं, ये श्योरिटी वाले चांसेस हैं। लेकिन आप दस रुपए की चीज़ को पंद्रह रुपए में खरीदोगे और उसको बीस रुपए में बेचने की सोचोगे या साढ़े बाईस रुपए में बेचने की सोचोगे, वहाँ पचास प्रतिशत पैसा बनने के चांसेस रह जाते हैं ट्वेंटी परसेंट और लगभग पचास प्रतिशत पैसा चले जाने के चांसेस रहते हैं एटी परसेंट। तो ये सिनेरियो सबसे पहले आपको याद में रखना होगा। दूसरा, यहाँ पर जो भी निवेशक फ्यूचर एंड ऑप्शंस करते हैं या बेसिकली जो ट्रेडर्स हैं, ऑप्शन ट्रेडर्स हैं, तो ये सबसे बेस्ट समय होता है आपको ऑप्शन ट्रेडिंग करने का। यहाँ पर किस तरीके का पर्सपेक्टिव आपको लेकर के चलना पड़ता है, जब भी जिस दिन भी इलेक्शन डेट अनाउंस होती है, ये हमेशा हमेशा ये जो है ये वाला फंडा क्लियर ही रहेगा। इसमें आप जो है ऐसा नहीं है कि पैसे को 10 गुना कर लोगे, 15 गुना कर लोगे, लेकिन आप जो भी पैसा लगाओगे अगर स्मार्टली प्ले करते हो, यहाँ पर 50 से 80% के रिटर्न्स सिंगल डे में या 2 से 4 दिनों में कमाते हुए नजर आ सकते हो। फॉर एग्जाम्पल हम मान करके चलते हैं कि इलेक्शंस के जब भी रिजल्ट आएंगे, इस तरीके का सिनेरियो खास तौर पर जब भी हो, यहाँ पर दो बातें क्लियर है, या तो ये सरकार आएगी या ये सरकार आएगी। ये पहले वाली सरकार है, अगर आ जाती है तो बाजार उछलेगा, ये पहले वाली सरकार नहीं है, ये आ जाती है तो बाजार गिरेगा। सो गिरेगा तो पुट ऑप्शन बढ़ेगा और यहाँ पर अगर बाजार उठेगा तो कॉल ऑप्शन बढ़ेगा। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं निफ्टी 50 खड़ी है 23,000 के आसपास। अब हमने क्या है पुट ऑप्शन में ले लेनी है लगभग लगभग जो सबसे नीचे की कॉल है, लगभग हम जो है 21,500 की बेसिकली पुट ऑप्शंस की बात कर रहा हूँ मैं, 21,500 का पुट ऑप्शंस ले सकते हैं, 22,000 का पुट ऑप्शन ले सकते हैं या 21,000 का पुट ऑप्शन ले सकते हैं। ये लगभग आप 3 से 4 दिन पहले अगर खरीदोगे ये आपको कुछ पैसे के अंदर मिलेगा, 3 रुपये, 4 रुपये, 5 रुपये के अंदर मिलेगा। सो ये आप आ, लेकर के चलो, बट यहाँ पुट ऑप्शंस आपने खरीदा, बराबर खरीद करके चलो दोनों को। अब इधर से हेजिंग करनी है और यहाँ पर कॉल ऑप्शन ले लेने हैं, लगभग लगभग 24,000 के ले लिए और यहाँ पर 24,500 के ले लिए, तो ये भी जो है उस समय कुछ ही आ, मिनिमम रेट्स के मिलेंगे, या फिर बाज़ार जिस तरीक तरफ झुका होगा उस साइड प्रीमियम ज़्यादा होगा और यहाँ पर जिस आ, तरफ नहीं झुका होगा उस तरफ प्रीमियम कम होगा। यहाँ पर ट्रेड्स वो लेनी है जिनमें बेसिकली जो है कॉन्ट्रैक्ट्स ज़्यादा से ज़्यादा हो, वही चीज़ें चलती हैं। और एट द एंड आप क्या देखोगे, जब भी एग्जिट पोल रिलीज़ होगा, बेसिकली अब 4 तारीख को रिजल्ट आने थे, 4 तारीख को खेल नहीं है, खेल खत्म हो गया 3 तारीख को सारा। यहाँ पर 3 तारीख को जो भी एग्जिट पोल्स नज़र आए, अब उसमें पुट ऑप्शंस लगभग लगभग 10 गुना तक गए। कल के दिन पुट ऑप्शंस 10 गुना तक गए। अब यहाँ जो ये कॉल वाला पैसा है इसको छोड़ दो, इग्नोर करो, ये पैसा अगर चला भी जाए ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ये वाला पैसा लगभग लगभग 2 गुना, 3 गुना, 4 गुना ज़रूर होगा। तो आप बाजार इधर जाए तब भी सेफ है, बाजार इधर जाए तब भी सेफ है। कोई भी बड़ी मूवमेंट में इस तरीके से यहाँ पर ऑप्शन ट्रेडर्स कर सकते हैं। सो तीसरा पॉइंट ये है कि आज बाजार में 25-30% तक की गिरावट वाले, 20, 22, 23% तक की गिरावट वाले बहुत अमेजिंग अमेजिंग स्टॉक्स भी हमें देखने को मिले। अब यहाँ पर क्या है, पैनिक सेलिंग हुई, लोग बेच बेच कर भाग रहे हैं। यहाँ पर ये सिनेरियो कभी भी अच्छा नहीं है। आप अगर अच्छी वैल्यूएशंस पर चीज़ों को लेकर के बैठे हैं, उनमें होल्डिंग पेशेंस आपके अंदर होना ही चाहिए। और ख़ास तौर पर अगर कोई ऐसी चीज़ जो लगातार जिसका क्रेडिट यानी कि जिसकी पास्ट परफॉर्मेंस काफ़ी काफ़ी अच्छी है, वैल्यूएशंस भी बहुत ज़्यादा महंगी नहीं है और कोई बहुत बड़ी न्यूज़ उसके अंदर नहीं आई है या फिर कोई ऐसा परमानेंट रीज़न गिरावट का नहीं आया है, ऐसे स्टॉक्स कल को रिकवर कर जाएंगे और बहुत जल्दी रिकवर करते हुए नज़र आएंगे। तो यहाँ पर ऐसा भी नहीं है कि पहले पैनिक करके आप जो है अपने स्टॉक्स को एकदम से सेल करके चले जाएं, ऐसे में आप हमेशा जो है नुकसान भुगतते हुए नज़र आएंगे। और लास्ट एंड फाइनल पॉइंट, यहाँ पर बेसिकली गिरेगा वही जो बहुत ज़्यादा अनयूजुअल वैल्यूएशन पर खड़ा होगा। आज अगर आपने देखा होगा तो डिफेंस सेक्टर नीचे था, या कोई भी ऐसे सरकारी स्टॉक्स जो बहुत तेज़ी से बढ़ चुके थे वो आज 20-20 25 प्रतिशत की गिरावट में आए। लेकिन ऑन the other hand जो अच्छी वैल्यूएशंस वाले स्टॉक थे वो एज it is खड़े हैं। एशियन पेंट आज के दिन बिल्कुल नहीं गिरा, मैरिको लिमिटेड बिल्कुल नहीं गिरा, कोलगेट पाल्मोलिव बिल्कुल नहीं गिरा, और भी इस तरीके के ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज़ हुआ, जो भी अमेजिंग स्टॉक्स हैं जो अच्छी वैल्यूएशंस पर है, सही जायज़ वैल्यूएशंस पर है, जेन्युइन वैल्यूएशंस पर है, या अपनी पास्ट फाइव इयर्स की average price to earning ratio के आसपास है और जो लगातार परफॉर्म करते हुए स्टॉक नज़र आते हैं। यानी कि अब आप पीएसयू स्टॉक्स को देखोगे तो ये टॉप परफॉर्मर नहीं है, ये साइक्लिकल टाइप के स्टॉक है। एथेनॉल स्टॉक को देखोगे ये भी टॉप परफॉर्मर नहीं है, साइक्लिकल टाइप के स्टॉक है। कोई भी पीएसयू स्टॉक उठा करके देख लो, वो लगातार कंसिस्टेंट परफॉर्मर नहीं होगा। अदानी स्टॉक्स हैं, आज वो सारे के सारे गिरे। क्यों? अदानी जो स्टॉक्स हैं बहुत हायर वैल्यूएशंस एंजॉय करते हैं और एक स्पेसिफिक इस गवर्नमेंट के आधार पर ही इतना ज़्यादा चढ़ पाए हैं, तो वही स्टॉक्स में आज भारी भारी गिरावट हमें देखने को मिली है। और लास्ट पॉइंट, सारा खेल होता है साइकोलॉजी का, ह्यूमन बिहेवियर का। यहाँ पर कोई भी इवेंट है उसका एक्चुअल रिजल्ट क्या आएगा उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है उसको दिखाया कैसा गया है और यहाँ पर मार्केट उसकी प्रतिक्रिया कैसे लेती है। फॉर एग्जांपल, इसका परफेक्ट उदाहरण ये है कि तीन तारीख को जो एग्जिट पोल्स आए थे और आज के दिन जो एक्चुअल नतीजे आए हैं उनमें कितना बड़ा डिफरेंस है ये आप नोटिस कर पा रहे होंगे। <clears throat> दूसरा पॉइंट, यहाँ पर जब कोरोना पेंडेमिक की सिचुएशन में बाज़ार में भारी गिरावट आई थी, ये उन दिनों भारी गिरावट आई जब कुछ स्पेसिफिक सैकड़ों केसेस ही कोरोना पेंडेमिक के थे, लेकिन जब एक्चुअल में कोरोना पेंडेमिक में सिचुएशन ख़राब होने लगी तब तो बाज़ार उछाल मार रहा था। यहाँ पर इसका तीसरा उदाहरण हो सकता है कि कुछ युद्ध विदेशों में अभी भी जारी हैं, लेकिन जो उसका ख़ास पैनिक था वो जस्ट पहले या दूसरे दिन देखने को मिला, उसके बाद कोई ख़ास पैनिक नहीं देखने को मिला। तो यहाँ पर सारा बिहेवियर आप किस तरीके से चीज़ों को समझते हैं उस पर डिपेंड करता है, या किस तरीके से चीज़ों को दिखाया जाता है उस पर डिपेंड करता है। तो यहाँ पर समझदार निवेशक इन चीज़ों को भली भांति समझ पाते हैं और कुछ समझदार निवेशक जो इनको नहीं समझ पाते वो धीरे-धीरे अगर इन चीज़ों को नोटिस करेंगे तो यहाँ पर आने वाले समय में समझना शुरू कर देंगे।